नमस्कार, Sunnice News देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं उज्जवल मिश्रा। उत्तर प्रदेश सरकार की महत्वाकांक्षी परियोजना गंगा एक्सप्रेसवे के निर्माण के लिए कल 20 नवंबर को राज्य स्तरीय पर्यावरण प्रभाव मूल्यांकन अथॉरिटी उत्तर प्रदेश के सदस्य सचिव द्वारा पर्यावरणीय मंजूरी जारी कर दी गई है। पर्यावरण एवं वन मंत्रालय भारत सरकार की अधिसूचना 2006 के अंतर्गत शेड्यूल में covered प्रोजेक्ट्स के निर्माण से पहले पर्यावरणीय मंजूरी प्राप्त करना जरूरी होता है। इसी अधिसूचना के तहत यूपीडा की ओर से गंगा एक्सप्रेसवे के निर्माण के लिए पर्यावरणीय मंजूरी ली गई है। गंगा एक्सप्रेसवे के लिए टेंडर प्रक्रिया पहले से ही चल रही है। टेंडर प्रक्रिया पूरी कर जल्द ही एक्सप्रेसवे का निर्माण शुरू कर दिया जाएगा। इस एक्सप्रेसवे परियोजना की कुल अनुमानित लागत 36,230 करोड़ है। इस परियोजना के विकास हेतु पीपीपी टॉल मोड पर design, build, finance, operate and transfer पद्धति पर टेंडर्स आमंत्रित की गई हैं। यह एक्सप्रेसवे पाँच सौ चौरानवे किलोमीटर लंबा होगा, जो कि मेरठ बुलंदशहर मार्ग पर मेरठ के बिजौली गांव से पास से शुरू होकर प्रयागराज बाईपास पर प्रयागराज के जुडापुर दांदू गांव के पास खत्म होगा। यह एक्सप्रेसवे 12 जिलों मेरठ, हापुड़, बुलंदशहर, अमरोहा, संभल, बदायूं, शाहजहांपुर, हरदोई, उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़, प्रयागराज से होकर गुजरेगा। यह एक्सप्रेसवे 6 लेन होगा, जो 8 लेन तक विस्तारीकरण हो सकता है। इस एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट हेतु अधिग्रहण का कार्य प्रगति में है। अब तक लगभग चौरानवे फीसदी जमीन अधिग्रहित की जा चुकी है। इस एक्सप्रेसवे परियोजना के अंतर्गत 140 नदी धारा, नहर नाला शामिल हैं। इसके अतिरिक्त 7 आरओबी, 17 इंटरचेंज, 14 मेजर ब्रिज, 126 माइनर ब्रिज, 28 फ्लाईओवर, 50 बीयूपी, 171 एलबीयूपी, 160 एसबीयूपी और 946 पुलियों का निर्माण किया जाना प्रस्तावित है। इस एक्सप्रेसवे परियोजना के निर्माण से रोजगार के अवसर भी मिलेंगे। ऐसा अनुमान है कि इस एक्सप्रेसवे परियोजना के निर्माण के दौरान लगभग 12,000 व्यक्तियों को अस्थायी रूप से नियोजित किया जाएगा, जबकि टोल प्लाजा के निर्माण से करीब 100 लोगों को स्थायी तौर पर रोजगार मिलेगा। आपको बता दें कि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा purvanchal expressway को लॉन्च किया गया है। अब उत्तर प्रदेश सरकार की गंगा एक्सप्रेसवे भी एक बड़ी परियोजना में शामिल है। आपको कैसी लगी हमारी ये जानकारी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। अगर ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर देख रहे हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। आगे की खबरों के लिए जुड़े रहिए Sunnice News के साथ।